Hello dear student, welcome to Adhyayan Setu Academy. In today's class we will discuss about the composite bar और कंपोजिट सेक्शन। इससे पहले हमने डिस्कस किया है elongation of bar due to self weight and due to axial load of various type of member और वेरियस टाइप ऑफ बार। और इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे how to calculate the stress on individual bar of a composite bar और composite member. So let's start the class. First of all, composite bar होती क्या है, कब हम बोलेंगे कंपोजिट बार किसी मेंबर को? तो ऐसा मेंबर जो दो या दो से अधिक मटेरियल से या कंपोनेंट से मिलके बना होता है, ऐसे मेंबर को हम Composite Member या कंपोजिट बार बोलते हैं। और जो भी Composite Member है, चाहे हम उसको कितने भी मटेरियल से मिलके बनाएं, बनने के बाद वो एक सिंगल मेंबर या मोनो मेंबर की तरह एक्ट करता है। तो जब भी कोई एक्सटर्नल लोड एक Composite Member या कंपोजिट बार के थ्रू ट्रांसफ़र किया जाएगा तो टोटल लोड जो है वो इंडिविजुअल मेंबर्स के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट होगा, जितनी की उनकी कैपेबिलिटी होगी। जिस मटेरियल की लोड कैरिंग कैपेबिलिटी या स्ट्रेंथ जितनी होगी उसके अकॉर्डिंग उन मटेरियल्स में लोड डिस्ट्रीब्यूट होगा। फॉर एग्जांपल, यहाँ पे एक कंपोजिट बार है जिसमें एक material, material one and material two है। दोनों अलग-अलग मटेरियल या मेंबर हैं, तो दोनों के लिए मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी अलग-अलग होगा। क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। जो लोड डिस्ट्रीब्यूट होगा वो डिपेंड करेगा उनकी स्ट्रेंथ पे, उनकी लोड कैरिंग कैपेबिलिटी पे और एरिया पे भी डिपेंड करेगा, राइट, कि कितना लोड किस मटेरियल के थ्रू ट्रांसफ़र होना है। फॉर एग्जांपल, हम एज्यूम कर लेते हैं कि पहले मटे-, पहले मेंबर में पहले बार में जो स्ट्रेस जनरेट होगी, प्रोड्यूस होगी, वो है सिग्मा वन, और दूसरे मेंबर या दूसरे बार में जो स्ट्रेस जनरेट होगी वो है सिग्मा टू। तो यहाँ पे हमें कैलकुलेट करना है कि जो भी एक्सटर्नल लोड लग रहा है और वो दोनों मटेरियल में डिस्ट्रीब्यूट होगा, उसके बाद उन लोड के डिस्ट्रीब्यूट होने की वजह से दोनों में इंटरनल रेजिस्टेंस कितना डेवलप होगा या स्ट्रेस कितना डेवलप होगा। तो उसके लिए देखिए, हमें यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट यूज़ करने हैं। Let sigma one and sigma two be the stress on both member, right. So, पहला जो कॉन्सेप्ट हम यूज़ करेंगे यहाँ पे अप्लाई होगा ये होगा कि जो टोटल लोड है वो दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। In composite member Total load equal to load on first member plus load on second member. Equally distribute नहीं होगा क्योंकि दोनों मेंबर की लोड कैरिंग कैपेबिलिटी अलग-अलग हो सकती हैं, तो डायरेक्टली हम ये नहीं बता सकते कि इक्वल होगा या कैसा होगा, वो डिपेंड करेगा सिचुएशन पे, मटेरियल की क्वांटिटी पे, मटेरियल के नेचर पे। ओके, तो यहाँ पे टोटल लोड हमें पता होगा, suppose that is P, and first member में लोड, लोड इक्वल टू होता है stress into area, sigma one A one, plus second member में load, load equal to stress into area, sigma two A two. For example stress equal to होता है लोड डिवाइड बाई एरिया, तो लोड इक्वल टू हो जाएगा स्ट्रेस इनटू एरिया। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ किया है। लोड की वैल्यू हमें पता रहेगा, एरिया पता रहेगा, तो ये जो इक्वेशन बनेगी वो सिग्मा वन और सिग्मा टू के फॉर्म में बनेगी, that is first equation. Then जो दूसरा कॉन्सेप्ट हम यूज़ करेंगे यहाँ पे, देखिए ये दोनों अलग-अलग मेंबर थे लेकिन दोनों को मिला के एक सिंगल यूनिट बनाई गई है। तो जब ये अब इस एक्सटर्नल लोड की वजह से इनमें जो भी कंप्रेशन या एक्सपांशन जो भी होना है वो एक जैसा होगा, दोनों अलग-अलग बिहेव नहीं करेंगे। अगर दोनों अलग-अलग बिहेव करेंगे इसका मतलब ये है कि हम प्रॉपरली उसको Composite Member बना नहीं पाए। तो अगर परफेक्ट Composite Member है तो जो भी इस लोड की वजह से चेंज होगा, इसमें कंप्रेशन होगा, ये एंड फिक्स्ड है, तो दोनों में इक्वल होगा। कहने का मतलब है डेल एल वन जो है वो डेल एल टू के इक्वल होगा और लेंथ भी दोनों के लिए सेम है। तो जो strain होती है, strain इक्वल टू होता है change in length by original length, दोनों के लिए सेम आएगी। तो इस केस में strain in first material first rod will be equal to strain in second rod. तो यही हमारा कॉन्सेप्ट होगा इन दिस Composite Member या composite bar, strain in first member will be equal to strain in second member. अब व्हाट इज strain? तो strain के दो फॉर्मूले हम दो कौन दो तरीके के फॉर्मूले हम यूज़ करते हैं। फर्स्ट वन strain होता है del L by original length, तो ये तो यहाँ पे यूज़ होगा नहीं, इधर भी डेल एल बाई एल, इधर भी डेल एल बाई एल। तो दूसरा कॉन्सेप्ट हम हुक्स लॉ से यूज़ करते हैं। हुक्स लॉ बोलता है stress is proportional to strain, proportionality const हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है that is E into epsilon. तो यहाँ से strain इक्वल टू हो जाएगा सिग्मा डिवाइड बाई ई। तो strain का जो दूसरा फार्मूला ये यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। तो सिग्मा पहले के लिए यूज़ कर रहे हैं sigma one by E one equal to sigma two divide by E two. यहाँ से सिग्मा वन इक्वल टू हो जाएगा E one divided by E two into sigma two. E one E two हमें पता रहेगा दोनों मटेरियल के लिए मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कितना है। तो ये एक इक्वेशन बन जाएगी अगेन सिग्मा वन और सिग्मा टू के फॉर्म में।
तो दो अननोन है हमारे पास, दो ही इक्वेशन है, तो दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करके दोनों ही अननोन फाइंड आउट कर सकते हैं। दूसरा काम ये कर सकते हैं कि यहाँ से सिग्मा वन की वैल्यू जो भी सिग्मा टू के फॉर्म में आएगी इसको पुट करेंगे इक्वेशन नंबर वन में, वहाँ से हमें सिग्मा टू मिलेगा। अगेन सिग्मा टू को यहाँ पे पुट करेंगे तो हमें सिग्मा वन मिल जाए मिल जाएगा। तो by solving equation one and two we can get sigma one and sigma two. तो इस तरीके से हम दोनों मटेरियल में जो भी स्ट्रेस इंड्यूस हो रही है, प्रोड्यूस हो रही है, उसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं इस कॉन्सेप्ट से। पहला तो हम लोड को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं दोनों में, और दूसरा हम स्ट्रेन वाला कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे यहाँ पे स्पेशली जबकि दोनों की लेंथ सेम है। बाई चांस अगर दोनों की लेंथ सेम नहीं होगी वहाँ पे हम देखेंगे क्या चीज़ें सुटेबल बैठ रही हैं। ओके, बेसिकली जो चेंज इन लेंथ होगा Composite Member में वो सेम होता है, तो वो कॉन्सेप्ट भी हमारे काम में आ सकता है। तो इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। Here an example, a RCC column 300 mm cross 300 mm in section. Okay, the column is provided with 8 bar of 20 mm diameter, right? The column carries a load of 360 kilonewton. Find the stresses in concrete and steel bar. Take ES, modulus of elasticity is 2.1 into 10 power 5, that is 10 power 5 Newton per mm square, and the modulus of elasticity for concrete is 0.14 into 10 power 5 Newton per mm square. Okay, तो यहाँ पे पहले हम क्वेश्चन को समझ लेते हैं क्या बोल रहा है, देन हम कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। एक स्टील सॉरी आरसीसी का कॉलम है अपने पास, इस कॉलम ये कॉलम आरसीसी का है तो इसमें स्टील आरसीसी स्टील और कंक्रीट है, राइट। अगर हम इसके cross section की बात करें तो that is cross section of the column, इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है that is 300 cross 300 mm। इसमें एट स्टील रॉड यूज़ की गई हैं इस पैटर्न में। ओके, आठ स्टील की बार यूज़ की गई ट्वेंटी एम एम डायमीटर की, रिमेनिंग जो पोर्शन है वो कंक्रीट का पोर्शन है। इसमें एक लोड आ रहा है, कॉलम है तो कंप्रेसिव लोड ही आएगा, राइट। तो इसमें 360 किलो न्यूटन का एक्सटर्नल लोड अप्लाई किया गया है। अब इस लोड की वजह से जो लोड है वो दोनों में डिस्ट्रीब्यूट होगा, कंक्रीट के थ्रू भी डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, पास किया जाएगा और स्टील के थ्रू भी। तो जब लोड दोनों के थ्रू कैरी आउट किया जाएगा तो दोनों में स्ट्रेस भी प्रोड्यूस होगी। तो अल्टीमेटली हमें स्ट्रेस कैलकुलेट करनी है कंक्रीट में और स्टील में। और यहाँ पे बाकी जो रिमेनिंग रिक्वायर्ड डेटा है वो दिया गया है, modulus of elasticity of steel, modulus of elasticity of concrete. So again ये एक Composite Member है जो कि कंक्रीट और स्टील से मिलके बना है। तो यहाँ पे हम Composite Member का कॉन्सेप्ट यूज़ कर, करते हुए दोनों मटेरियल में स्ट्रेस कैलकुलेट करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं।
First of all, in first step the given quantity we will write here, given data. Okay, so given data अपने पास है। पहला तो स्टील का एरिया है, आठ बार हमने यूज़ की है ट्वेंटी एम एम डायमीटर की, तो pi by four into twenty square. Circular rod है, सर्कल का area pi by four into diameter square, और इस तरह की आठ बार है वहाँ पे, तो आठ, तो यहाँ से हमें एरिया मिल जाएगा इसको कैलकुलेट सॉल्व करने पे, जो कि एम एम स्क्वायर में होगा। अगर हम ग्रॉस एरिया की बात करें, टोटल क्रॉस सेक्शनल एरिया, तो टोटल क्रॉस सेक्शनल एरिया ये रेक्टेंगुलर है, ठीक है ना, 300 क्रॉस 300 का, तो टोटल ग्रॉस एरिया कितना हो जाएगा, रेक्टेंगल का एरिया हो जाएगा 300 cross 300, that will be equal to M M square. तो यहाँ से हमें एक्चुअली चाहिए क्या, स्टील का एरिया तो चाहिए, एक मेंबर एक मटेरियल स्टील है, दूसरा मटेरियल कंक्रीट है, तो यहाँ से हमें कंक्रीट का एरिया चाहिए। तो जो यहाँ पे स्टील है, अगर हम उन स्टील को हटा दें तो बचा हुआ पोर्शन हमारा कंक्रीट का होगा, राइट। तो टोटल ग्रॉस एरिया में स्टील के एरिया को माइनस कर देंगे तो हमें कंक्रीट का एरिया मिल जाएगा। तो area concrete will be equal to gross area minus area of steel. Okay, A S means steel का एरिया। तो ये दोनों वैल्यू अपने पास हैं, ग्रॉस एरिया भी है और स्टील का एरिया है, तो यहाँ से हमें कंक्रीट का एरिया मिल जाएगा, ये भी किस में होगा, एम एम स्क्वायर में। तो जो दो मेंबर हैं उनका एरिया आगे यूज़ होगा इक्वेशंस में, तो हमने पहले से कैलकुलेट कर लिया है। यहाँ पे जो टोटल लोड है that is 360 kilo newton, 360 kilo newton. और यहाँ पे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी दिया गया है स्टील का, that is 2.1 into ten power five newton per M M square, and modulus of elasticity of concrete दिया गया है point one four into ten power five newton per M M square. तो इतना डेटा दिया गया है न्यूमेरिकल में, इसकी हेल्प से हमें बाकी का कैलकुलेशन करना है। यहाँ पे हमें डिटरमाइन क्या करना है, in second step to determine, तो एक्चुअली हमें डिटरमाइन करना है स्ट्रेस इन स्टील, जिसको हमने एज्यूम किया है sigma S, and stress in concrete that is sigma C. तो ये दो वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है यहाँ पे। ओके, कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं।
तो हमें स्टार्ट कैसे करना है, हमें दो इक्वेशन, दो अननोन कैलकुलेट करने हैं, तो हमारे पास दो इक्वेशन बननी चाहिए। दो इक्वेशन हमें दो कॉन्सेप्ट से मिलेगी। पहला कॉन्सेप्ट है लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने से, लोड को, लोड कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा दोनों मटेरियल में, दोनों मेंबर में लोड डिस्ट्रीब्यूट होगा। दूसरा कॉन्सेप्ट हमारा है strain से। तो सबसे पहले हम लोड का कॉन्सेप्ट देखते हैं। इन कंपोजिट बार, अब आरसीसी जो कॉलम है वो कंपोजिट बार या Composite Member है जो कि स्टील और कंक्रीट से मिलकर बना है। Total load equal to load on steel plus load on concrete. ये टोटल लोड हमें दिया गया है that is 360 kilo newton. Kilo newton है, इसको हम न्यूटन में चेंज कर सकते हैं into thousand equal to load on steel. Load equal to होता है स्ट्रेस इनटू एरिया, तो stress on steel area of steel plus load on concrete that is stress on concrete into area of concrete. अब यहाँ पे हमें इसकी वैल्यू पता है और एरिया ऑफ स्टील और एरिया ऑफ कंक्रीट की वैल्यू पता है, दोनों पुट करेंगे, इधर भी न्यूमेरिकल वैल्यू है, तो एक इक्वेशन में बनेगी ए एस और सिग्मा एस और सिग्मा सी के फॉर्म में, that is equation number one. यहाँ पे जब न्यूमेरिकल वैल्यू रखेंगे जो हमने कैलकुलेट किया हुआ है स्टेप नंबर फर्स्ट में गिवन डेटा में, एरिया ऑफ स्टील यहाँ से मिल जाएगा हमें और एरिया ऑफ कंक्रीट यहाँ से मिल जाएगा, ग्रॉस एरिया में स्टील के एरिया को माइनस करके। दोनों वैल्यू जब हम यहाँ पुट करेंगे तो एक इक्वेशन मिलेगी लीनियर इक्वेशन जो कि सिग्मा एस और सिग्मा सी के फॉर्म में होगी, that is equation number one. फिर हमें एक और इक्वेशन चाहिए क्योंकि दो अननोन हमें फाइंड आउट करने हैं, तो दूसरी इक्वेशन हमें मिलेगी स्ट्रेस strain के कॉन्सेप्ट से। नाउ अब अगर हम यहाँ पे बात करें कॉलम की, तो कॉलम एक ऐसा मेंबर है जिसमें दो, दोनों एंड सपोर्टेड होंगे। अब यहाँ पे कोई लोड लग रहा है तो कॉलम में कंक्रीट की और स्टील की दोनों की लेंथ एल है, सपोज एल एज्यूम कर लेते हैं, और इस लोड की वजह से जो कंप्रेशन होगा दोनों में सेम मैग्नीट्यूड का होगा। सपोज यहाँ से लेके यहाँ तक कंप्रेस होता है डेल एल अमाउंट में, तो डेल एल स्टील के लिए भी और कंक्रीट के लिए दोनों के लिए सेम होगा, तो चेंज इन लेंथ भी दोनों के लिए सेम है और ओरिजिनल लेंथ भी दोनों के लिए सेम है, तो strain दोनों में सेम आएगी। तो इस केस में स्पेशली यहाँ पे strain on steel will be equal to strain on concrete. Strain equal to अभी हमने समझा था स्ट्रेस बाई ई, तो स्टील के लिए stress in steel divide by modulus of elasticity of steel equal to strain in concrete means stress in concrete divide by modulus of elasticity of concrete. यहाँ से सिग्मा एस इक्वल टू हो जाएगा E S divided by E C into sigma C. E S और ई सी की वैल्यू ऑलरेडी अपने पास है, तो यहाँ से सिग्मा एस इक्वल टू हो जाएगा। ये है two point one divide by point one four, ten power five ten power five cancel out हो जाएगा इंटू सिग्मा सी। इसको सॉल्व कर लेंगे तो न्यूमेरिकल वैल्यू मिलेगी। तो अगेन एक इक्वेशन हमें मिल जाएगी सिग्मा एस और सिग्मा सी के फॉर्म में। दोनों को हम सॉल्व करेंगे, सिग्मा एस सिग्मा सी मिल जाएगा, या फिर डायरेक्टली हम सिग्मा एस की वैल्यू यहाँ से सिग्मा सी के फॉर्म में इक्वेशन नंबर वन में पुट करें, वहाँ से केवल एक टर्म में इक्वेशन बन बचेगी, that is sigma C, sigma C मिल जाएगा। अगेन सिग्मा सी की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो हमें सिग्मा एस मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके, अभी सिंपली सिंपल प्रोसेस है, इसको कोई भी सॉल्व कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके हम बहुत ही ईजिली दोनों मटेरियल में स्ट्रेस कैलकुलेट कर सकते हैं। By solving equation one and two we will get sigma one, sorry sigma steel, ये वैल्यू आपको मिलेगी किसमें, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में, और सिग्मा सी ये वैल्यू भी हमें मिलेगी न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में, क्योंकि हमने जो इक्वेशन में वैल्यू यूज़ की है वो लोड हमने न्यूटन में पुट किया है और डायमेंशन हमने एम एम में पुट किया है। तो यहाँ से हमें डायरेक्टली सिग्मा एस और सिग्मा सी मिल जाएगा। तो बहुत सिंपल प्रोसेस होती है, बस हमें कॉन्सेप्ट समझना है कि किस तरीके से इक्वेशन सेटअप करना है और अननोन वैल्यू फाइंड आउट करना है। अगेन एक, एक एग्जांपल समझते हैं जो थोड़ा दूसरे टाइप का है, दूसरे कैटेगरी का है। देखिए, तो यहाँ से हमारे सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। A steel rod of cross sectional area 2000 mm square and two copper rod each cross sectional area is 1000 mm square together support a load of 500 kilonewton. Find the stress in both rod. Take modulus of elasticity of steel is 2 into 10 power 5 Newton per mm square and modulus of elasticity for copper is 1.2 into 10 power 5 Newton per mm square. तो अगेन यहाँ पे दो मटेरियल को मिला के Composite Member बनाया गया है। अब यहाँ पे दो मटेरियल में एक स्टील है, दूसरा कॉपर है। तो सेंट्रल में स्टील की रॉड है और साइड में कॉपर की दो रॉड हैं। दोनों इन तीनों को मर्ज मिला के एक सिंगल यूनिट बनाया गया है कुछ इस तरीके से। अब इनमें एक एक्सटर्नल लोड लग रहा है 500 किलो न्यूटन का, तो इस लोड की वजह से दोनों रॉड में इंडिविजुअली कितना स्ट्रेस आएगा we have to find out it. Okay, so concept same है, यहाँ पे भी दो मटेरियल है, मीन्स दो स्ट्रेस बनेगी। दोनों स्ट्रेस के लिए हमें दो इक्वेशन फॉर्म करनी होगी। अब वो दो इक्वेशन कैसे फॉर्म करेंगे, कॉन्सेप्ट वही है। सबसे पहला कॉन्सेप्ट, पह-, पहली इक्वेशन हम बनाएंगे लोड की हेल्प से कि लोड जो है टोटल लोड डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा दोनों रॉड में या तीनों रॉड में। उसके बाद दूसरा जो है वो हम स्ट्रेस या चेंज इन लेंथ की हेल्प से इक्वेशन सेट करेंगे। तो सबसे पहले गिवन क्वांटिटी जो भी है वो पुट कर लेते हैं यहाँ पे।
Given data. In given data हमारे पास क्या है, सबसे पहले तो cross sectional area of steel rod है, दैट इज़ ए स्टील, और ये कितना है two thousand M M square. उसके बाद एरिया कॉपर है, एक रॉड का एरिया है thousand M M square. Total load है five hundred kilo newton. Modulus of elasticity of steel और modulus of elasticity of copper भी दिया हुआ है। तो स्टील का है two into ten raise power five newton पर एम एम स्क्वायर, और स्टील की वैल्यू है one point two into ten power five, one point two into ten power five newton पर एम एम स्क्वायर। और कोई डेटा, बस सफिशिएंट डेटा दिया हुआ है जिनकी हेल्प से हम अपनी रिक्वायर्ड वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इतने डेटा दिए गए हैं। उसके बाद जो पहला कॉन्सेप्ट है हम लोड वाला यूज़ करेंगे यहाँ पे, ये भी एक Composite Member है। तो अगर हम बात करें डिटरमाइन क्या करना है, टू डिटरमाइन, अगेन यहाँ पे दो स्ट्रेस निकालनी है, stress in steel and stress in copper. तो ये दो वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, राइट। कैलकुलेशन तो पहला कॉन्सेप्ट हम यूज़ कर रहे हैं, जो टोटल लोड है वो दोनों के थ्रू डिस्ट्री तीनों रॉड के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो in composite member total load will be distributed in load on steel plus load on copper. Okay, अब यहाँ पे हम चाहें तो दो से मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्योंकि दो कॉपर की रॉड है, ठीक है ना। अगर हम इसको एक रॉड एज्यूम कर रहे हैं तो हम यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई कर दें, चाहे यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करें या जब हम यहाँ पे एरिया कंसिडर करेंगे तो दो रॉड के इक्विवेलेंट एरिया ले लें, क्योंकि दोनों का डायमेंशन या एरिया सेम है कॉपर की रॉड जो साइड में है। ओके, तो यहाँ से हम दो मल्टीप्लाई करें, कहने मतलब है कि दोनों रॉड में लोड डिस्ट्रीब्यूट होगा इक्वली, क्योंकि क्रॉस सेक्शनल एरिया भी दोनों का सेम है और मटेरियल भी दोनों सेम है। यहाँ पे हमें टोटल लोड पता है दैट इज़ फाइव हंड्रेड। अगर इसको हम न्यूटन में चेंज करना चाहें तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दें। Load on steel, load equal to होता है स्ट्रेस इनटू एरिया, तो स्ट्रेस इन स्टील और area of steel plus two times. अब दो से मल्टीप्लाई किया है यहाँ पे तो two times load on copper, तो stress of copper into area of copper. अब यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई नहीं कर देना, ये मिस्टेक नहीं करना, ऑलरेडी हम दो काउंट कर चुके हैं यहाँ पे।
अब यहाँ पे हमें एरिया ऑफ स्टील भी पता है और एरिया ऑफ कॉपर भी पता है, दोनों की वैल्यू जब हम पुट कर देंगे तो हमें इक्वेशन मिल जाएगी यहाँ से 500 hundred into thousand equal to ये है 2000 सिग्मा एस प्लस ये भी एक का एरिया, एक की वैल्यू है 1000, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगेन ये 2000 हो जाएगा सिग्मा कॉपर। इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो ये sigma steel plus sigma copper equal to हो जाएगा 500 hundred into one thousand, two thousand common आ जाएगा तो इधर डिवाइड हो जाएगा 2000, ओके 250। तो इक्वेशन हमारी हो जाएगी sigma S plus sigma C U equal to two fifty, that is first equation. Then जो दूसरा कॉन्सेप्ट है, अब यहाँ पे ध्यान से देखना है, जो अपनी यहाँ पे Composite Member है जो अलग अलग रॉड हैं, तो स्टील की रॉड का लेंथ अलग है, दैट इज़ फोर, लेंथ भी दिया हुआ है यहाँ पे क्योंकि थोड़ा सा चेंज है क्वेश्चन। 400 हंड्रेड एम एम है स्टील रॉड का लेंथ और 300 हंड्रेड एम एम है कॉपर रॉड का लेंथ। तो यहाँ पे जो लेंथ है वो अलग अलग है, length of steel is not equal to length of copper, but ये Composite Member है, जब ये 500 का लोड लगेगा इस पर तो जो कंप्रेशन है वो दोनों या तीनों रॉड में इक्वल होगा। सपोज ये कंप्रेस होके यहाँ से यहाँ तक आ जाता है तो तीनों रॉड इतना ही कंप्रेस होंगी ड्यू टू Composite Member. तो जो डेल एल है वो तीनों के लिए सेम होगा या दोनों के लिए सेम होगा। तो यहाँ पे del L steel will be equal to del L copper. तो अगर हम स्ट्रेन की बात करें तो स्ट्रेन इक्वल टू होता है डेल एल बाई एल, तो डेल एल तो इक्वल है बट लेंथ जो है अलग अलग है। तो यहाँ पे स्ट्रेन जो स्टील में है that will not be equal to strain in copper, okay. But यहाँ पे कॉन्सेप्ट हम यूज़ कर सकते हैं ये वाला कि जो चेंज इन लेंथ है दोनों तीनों में सेम होगी, राइट। तो change in length on steel will be equal to change in length of copper, और यही कॉन्सेप्ट हमें दूसरी इक्वेशन देगा। Now here change in length of steel will be equal to change in length of copper, right. अब अगर हम बात करें चेंज इन लेंथ की, तो change in length axial load की वजह से कितना होता है, del L equal to P L divide by A E, already हम पढ़ चुके हैं। यहाँ पे P by A load by area equal to stress होता है, तो इसी फॉर्मूले को हम सिग्मा एल बाई ई में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, पी बाई ए की जगह पे सिग्मा पुट कर दें तो del L equal to sigma L by E put कर सकते हैं। यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ करेंगे। Change in length equal to sigma L by E, steel के लिए पुट कर रहे हैं तो स्टील के लिए हो जाएगा sigma steel length of steel divide by modulus of elasticity of steel. Second में कॉपर के लिए पुट कर रहे हैं तो stress copper length copper divide by modulus of elasticity of copper. अब यहाँ पे सिग्मा को छोड़ के बाकी सारी वैल्यू अपने पास होंगी, लेंथ भी है, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी है। तो सिग्मा एस इक्वल टू हो जाएगा E S divided by E C U into L C U divide by L S into sigma C U. ये चारों वैल्यू अपने पास हैं, पुट करेंगे एक न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी, तो अगेन हमें एक इक्वेशन मिल जाएगी सिग्मा एस इक्वल टू यहाँ पे समथिंग होगा sigma C U, that is equation number two. तो दो अननोन है और दो लीनियर इक्वेशन है अपने पास, दोनों की हेल्प से हम दोनों अननोन फाइंड आउट कर सकते हैं, राइट। या फिर डायरेक्टली हम सिग्मा एस की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में सिग्मा सी यू के फॉर्म में पुट करें, इक्वेशन नंबर वन में केवल एक अननोन रह जाएगा सिग्मा सी यू, वहाँ से हमें सिग्मा सी यू मिल जाएगा, वापस सिग्मा सी यू की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो सिग्मा एस मिल जाएगा। तो दोनों को सॉल्व करके हम इजीली दोनों वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। By solving equation one and two we will get stress on steel, कुछ वैल्यू मिलेगी यहाँ पे, ये आपके पास न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में होगा क्योंकि लोड हमने न्यूटन में पुट किया है और डायमेंशन एम एम में पुट किया है। एंड साथ ही साथ हमें सिग्मा कॉपर भी मिल जाएगा, इसकी वैल्यू भी आपको न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में मिलेगी। तो इस तरीके से हम कंपोजिट बार में एक्सटर्नल लोड की वजह से इंडिविजुअल मेंबर में कितना स्ट्रेस आएगा ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं फॉर वेरियस सिचुएशंस। ओके, अब जरूरी नहीं कि हर बार लेंथ सेम हो कंपोजिट बार में हर एक मेंबर की, बट कुछ न कुछ वहाँ पे हमें कॉन्सेप्ट मिल जाएगा, कुछ न कुछ ऐसा ही ऐसा पैरामीटर मिल जाएगा जिसकी हेल्प से हम अननोन वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये दो तरीके के क्वेश्चन थे जो हम यहाँ पे कर चुके हैं। तो आई होप कुछ सीखने को मिला होगा आपको यहाँ पे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.